हेलो सभी साथियों को सुप्रभात, गुड मॉर्निंग दोस्तों। आज अपनी 8 फरवरी 2024 है, जो करंट अफेयर की हमारी रेगुलर श्रृंखला चल रही है सुबह 6 बजे। दोस्तों आप रेगुलर देख रहे होंगे और शानदार नोट्स भी तैयार कर रहे होंगे दोस्तों, ये मैं आपसे आशा रखता हूं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, अगले 10 मिनट के अंदर हम अगले Rajasthan के जो टॉप इंपोर्टेंट जो 7 का क्वेश्चन है वो कवर करेंगे, साथ में जो पुराना करंट है वो भी साथ में कवर करने वाले हैं। इंपॉर्टेंट चीजें आपको करवाने वाला हूँ दोस्तों, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, अयोध्या उत्तर प्रदेश में आयोजित सीनियर राष्ट्रीय तीरंदाजी प्रतियोगिता में Rajasthan ने कितने पदक जीते हैं? बहुत ही बढ़िया प्रश्न है दोस्तों। तो उससे पहले हम राम मंदिर के बारे में कुछ चर्चा कर लेते हैं। यूपी अयोध्या के अंदर राम मंदिर बना है दोस्तों। अयोध्या के अंदर जो राम मंदिर बना है दोस्तों, वहां पर दोस्तों जो अपना पत्थर गया दोस्तों, यहाँ पर कहाँ से गया है? Rajasthan से पत्थर ये गया है दोस्तों। राम मंदिर का जो पत्थर है ये अपने गया है भरतपुर से। याद कराएंगे दोस्तों, पहला प्रश्न आपका नोट डाउन हो चुका है क्या? भरतपुर से। कौन सी पहाड़ियां से? जो बंसी पहाड़, जो पुर, पुर की पहाड़ियां दोस्तों, बंसी जो पहाड़पुर की पहाड़ियां से दोस्तों इसका पत्थर गया है दोस्तों। बंसी पहाड़पुर की पहाड़ियों से दोस्तों जो अयोध्या के अंदर राम मंदिर बन रहा है इसका पत्थर गया है दोस्तों Rajasthan से, ठीक है। ये भी आपको याद रखना है। चलो, और स्वर्ण पदक किसने जीता है दोस्तों? सॉरी, कितने पदक जीते हैं जो अयोध्या के अंदर सीनियर राष्ट्रीय तीरंदाजी प्रतियोगिता हुई इसने Rajasthan ने? तो Rajasthan ने 3 पदक जीते हैं दोस्तों, ठीक है। अब आप कहोगे सर कौन कौन से जीते हैं? तो दोस्तों एक तो जीता अपने पुरुष टीम ने जीता है, कौन सा? पुरुष टीम ने जीता है रजत पदक, ठीक। महिला टीम ने जीता है दोस्तों कौन सा? महिला टीम ने जीता है कांस्य पदक। और अपनी जो व्यक्तिगत एक टीम थी उसके द्वारा दोस्तों जीता गया था कौन सा? इसकी व्यक्तिगत टीम के द्वारा विकास यादव ने दोस्तों, व्यक्तिगत टीम या व्यक्तिगत के अंतर्गत दोस्तों विकास यादव जो अपने कांस्य पदक जीता था इनके द्वारा दोस्तों। ये आपको इंपॉर्टेंट लगाकर याद कर लेना दोस्तों, आगे एग्जाम में पूछा जाएगा फिर आप ही कहोगे सर ये कहां से आ गया, हमें तो थे माने बताइए कौन नहीं, तो बता दियो दोस्तों, अब थे रट लिया या जो भी इच्छा हो वैसे कर लेना, ठीक है। चलो अगला प्रश्न निकाल लो, ये लो अगला प्रश्न दोस्तों। जिनको नोट डाउन नहीं होता है प्लीज वीडियो दोबारा देख लेना, 2 बार देख लेना, 3 बार देख लेना दोस्तों। करंट की क्वेश्चन इसी क्लास से आने वाले हैं दोस्तों, इसका विश्वास दिलाता हूं, याद करवाने की जिम्मेवारी मेरी है। बस एक बार आपको नोटबुक के अंदर नोट कर लो, उसके बाद रिवीजन करने का बोलूं तब रिवीजन कर लेना बस।
हाल ही में विश्व की सबसे बड़ी रोटी बनाने का रिकॉर्ड किसने बनाया है दोस्तों? रोटी है ना वो बनाने का, कैलाश सोनी, रवि सोनी, लक्ष्मण व्यास, पवन व्यास। बताओ कौन बना सकते हैं दोस्तों? जो अपने रवि सोनी है, इनका संबंध है अपने हनुमानगढ़ से दोस्तों। सॉरी, रवि सोनी का दोस्तों हनुमानगढ़, लक्ष्मण व्यास का है ना, लक्ष्मण व्यास का है दोस्तों आपके हनुमानगढ़ से। लक्ष्मण व्यास का हनुमानगढ़ से है। जो नई संसद भवन बनी थी इसके अंतर्गत जो अशोक स्तंभ है ना, अशोक स्तंभ उसको बनाया था किसने? लक्ष्मण व्यास ने दोस्तों। ठीक है, लक्ष्मण व्यास ने। रवि सोनी का संबंध है दोस्तों जो अपनी सबसे बड़ी पेंटिंग बनाने का रिकॉर्ड किसके नाम है? सबसे बड़ी जो पेंटिंग होती है ना उसको बनाने का, पेंटिंग बनाने का रिकॉर्ड, पेंटिंग बनाने का रिकॉर्ड किसके पास है दोस्तों? रवि सोनी के पास है, ये भी आपको याद रखना है। और पवन व्यास, इनका संबंध है आपका बीकानेर से। सबसे बड़ी पगड़ी, सबसे बड़ी पगड़ी वह छोटी पगड़ी दोनों का बांधने का रिकॉर्ड किसके नाम है? पवन व्यास के नाम से। और सबसे कम समय के अंदर, कम समय के अंदर दोस्तों, ठीक है, कम समय में बांधने का भी सबसे बड़ी, सबसे छोटी और सबसे कम समय में बांधने का रिकॉर्ड भी आपके किन के पास है? पवन व्यास इनके पास है। लक्ष्मण व्यास हनुमानगढ़ से नई संसद में अशोक स्तंभ बनाया। रवि सोनी ने सबसे बड़ी पेंटिंग बनाने का रिकॉर्ड, कैलाश सोनी ने सबसे बड़ी रोटी बनाई है। इनका संबंध है उदयपुर से। ठीक है, चलो अपने उदयपुर से थोड़ी इनका संबंध है, उदयपुर से है रवि सोनी दोस्तों, उदयपुर से तो है रवि सोनी और कैलाश सोनी का है भीलवाड़ा से संबंध। ठीक है, संबंध कहां से ये नहीं पूछेगा, नाम पूछेगा। संबंध ये चीजें छोड़ दो भले, लेकिन नाम पूछेगा कि रोटी बनाने का रिकॉर्ड किसके पास है, या सबसे बड़ी पेंटिंग बनाने का, या नई संसद में अशोक स्तंभ किसने बनाया, या सबसे बड़ी या छोटी पगड़ी, या सबसे कम समय में पगड़ी बांधने का रिकॉर्ड किसके नाम है। तो ये नाम पूछेगा, इसलिए नाम एग्जैक्ट आपको याद होना चाहिए। चलो कि सर इसके ने कैलाश सोनी ने दोस्तों 185 किलो की जो है ना ये रोटी बनाई है, 24 हलवाइयों ने 6 घंटे के अंदर, चौबीस हलवाई और 6 घंटे का इनके समय लगा है। और तवा था 100 किलो का दोस्तों, 100 केजी का तवा था। ये भी <laughs> इसके अंदर थोड़ा बहुत ध्यान रखना दोस्तों। चलो अगला प्रश्न, छियासठवीं राष्ट्रीय शूटिंग चैंपियनशिप में भारत के अंदर जो पुरुष स्किट शूटिंग प्रतिस्पर्धा में किसने स्वर्ण पदक जीता है दोस्तों? सुभाष, ऋषभ जैन, अनंतजीत, सैयद जुनैद ने दोस्तों। किसने जीता है जल्दी से कमेंट करिए ना, बहुत ही बढ़िया प्रश्न है। तो छियासठवीं राष्ट्रीय शूटिंग चैंपियनशिप में भारत के अंदर जो पुरुष अपने स्किट शूटिंग की प्रतियोगिता के अंदर दोस्तों, इसका आयोजन दिल्ली के अंदर छियासठवीं थी दोस्तों ये, ठीक है। और पुरुष के अंदर दोस्तों जो जीता है जिन्होंने अनंत जीत, इनका संबंध है Rajasthan से दोस्तों, इनके द्वारा गोल्ड मेडल जीता गया है दोस्तों, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। गोल्ड मेडल इसके द्वारा जीते गए हैं। चलो अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर। केप टाउन विश्वविद्यालय दक्षिण अफ्रीका के ड्रग डिस्कवरी रिसर्च सेंटर में किसे वैज्ञानिक पद पर चयनित किया गया है? कलराज मिश्र, भंवर सिंह जाखड़, सुनील जाखड़, अच्युता सामंत। किसे? तो दक्षिण अफ्रीका में जो अपनी केप टाउन विश्वविद्यालय के अंदर दोस्तों ड्रग रिकवरी जो डिस्कवरी रिसर्च सेंटर में वैज्ञानिक पद पर दोस्तों वो है आपके दोस्तों भंवर सिंह जाखड़ को दोस्तों नियुक्त किया गया है। ये बाड़मेर से संबंध है इनका, और ये दोस्तों ड्रग डिस्कवरी रिसर्च सेंटर के अंदर दोस्तों इनको चयन हुआ है, ठीक है। अगला प्रश्न, national centre for promotion of employment for disabled people द्वारा वर्ष 2023 के लिए किसे यशवंत केलकर और हेलन केलर पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा दोस्तों? जल्दी से बताइए। या किया जाएगा दोस्तों, जा चुका है दोस्तों, किया गया है, ठीक है। तीन व्यक्ति इसके अंतर्गत शामिल हुए हैं दोस्तों, ठीक है। और इनमें से एक है डॉक्टर वैभव भंडारी। डॉक्टर वैभव भंडारी, इनका पाली से संबंध है और ये दिव्यांग है दोस्तों, ठीक है, दिव्यांग है। इनका दोस्तों इसके अंदर हुआ है, इसको इनको दिया गया है अवार्ड दोस्तों। डॉक्टर रुमा देवी मैंने बताया था दोस्तों जो बाड़मेर से है, पिछली क्लासों के अंदर मैंने बहुत बार बताया है, राजीविका की दोस्तों ब्रांड एम्बेसडर बनती है और राजीविका की स्थापना अक्टूबर 2010 के अंदर दोस्तों, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। चलो, राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय में Rajasthan मूल के विद्यार्थियों को पहली बार कितने प्रतिशत आरक्षण दिया जाएगा दोस्तों?
पहली बार Rajasthan के अंदर दोस्तों जयपुर के अंदर जो लॉ यूनिवर्सिटी है दोस्तों, विधि विश्वविद्यालय जयपुर की दोस्तों जो यूनिवर्सिटी है, सॉरी जोधपुर की, उसकी स्थापना कब होती है दोस्तों? जोधपुर जो विधि कॉलेज या यूनिवर्सिटी है इसकी स्थापना होती है उन्नीस सौ निन्यानवे के अंदर, और इसके अंदर 120 सीट है दोस्तों, ठीक है। और इसके अंतर्गत दोस्तों 35 सीटें हैं वो निर्धारित की गई है Rajasthan मूल निवासी के लिए। उनतीस प्रतिशत आरक्षण सीट की गई है, उनतीस परसेंट, ठीक है, और कुल मिला के 35 सीटें। चलो ये थी दोस्तों आज की क्लास। कैसी लगी क्लास? अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक जरूर कर देना। और एक प्रश्न और बचा है आपके, 1 से 3 दिसंबर 2023 तक कुंभलगढ़ फेस्टिवल का आयोजन कहाँ किया गया है दोस्तों? राजसमंद, जयपुर, कोटा, अलवर। बताओ, थोड़ा चर्चा करेंगे दोस्तों इस प्रश्न पर, बताओ जल्दी से। जो 1 से 3 दिसंबर के अंदर दोस्तों कुंभलगढ़ फेस्टिवल, कुंभलगढ़ दुर्ग कहां पर है? राजसमंद। इतना हिंट मिल गया तो प्रश्न का उत्तर भी राजसमंद आ जाएगा ना, ठीक है। चलो कुंभलगढ़ दुर्ग का दोस्तों मेवाड़ की संकटकालीन राजधानी पूछी जाए, मेवाड़ की संकटकालीन राजधानी दोस्तों कौन सी थी? मेवाड़ की जो संकटकालीन राजधानी थी वो थी राजसमंद का जो कुंभलगढ़ दुर्ग है राजसमंद के अंदर यह था दोस्तों, सॉरी राजसमंद कहाँ, कुंभलगढ़ दुर्ग मेवाड़ की संकटकालीन राजधानी थी और इसे कटारगढ़ भी कहा जाता है। कुंभलगढ़ का उपनाम दोस्तों कटारगढ़ भी है, ये भी आपको इंपॉर्टेंट लगाकर याद रखना है। मेवाड़ की आंख भी दोस्तों इसे कहते हैं, मेवाड़ की आंख, क्या कहते हैं? मेवाड़ की आंख भी इस दुर्ग को कहा जाता है। और इसका निर्माण राणा कुंभा के द्वारा करवाया गया था, ये भी आपको याद रखना दोस्तों। किसने करवाया था? राणा कुंभा ने। और इसकी दीवार दोस्तों 36 किलोमीटर चौड़ी है, ये भी आपको याद रखना, 36 किलोमीटर। और एक साथ कितने घोड़े? 4 घोड़े इसके साथ चल सकते हैं दोस्तों। और अबुल फजल ने इस दुर्ग के बारे में कहा कि दुर्ग की ओर देखो तो सिर की पगड़ी है वो नीचे गिर जाती है दोस्तों, ठीक है। सिर की पगड़ी क्या है? वो नीचे गिर जाती है, ऐसा अबुल फजल ने कहा था दोस्तों। और ये कुंभल फेस्टिवल का आयोजन दोस्तों Rajasthan पर्यटन विभाग के द्वारा करवाया गया था। ये थी दोस्तों आज की क्लास। मैं चाहता हूं दोस्तों पूरा का पूरा आपका Rajasthan जीके, स्टैटिक जीके जिसे बोलते हो उसको, करंट अफेयर पुराना जो करंट है वो जीके के अंदर कन्वर्ट हो चुका है उसको, हर चीज आपका रिवीजन और साथ में नया करंट जोड़ता चलूं, बस इस कड़ी को जोड़ जोड़ के पढ़ाऊंगा दोस्तों। आप अगर दोस्तों बढ़िया सपोर्ट करो ना तो मैं शानदार, इससे भी शानदार कंटेंट बना दूं दोस्तों, ठीक है।
तो दोस्तों आप सपोर्ट नहीं कर रहे हो, जिस वजह से मैं थोड़ा दोस्तों नाराज हूँ आपसे, लेकिन प्लीज़ आप थोड़ा सा सपोर्ट करिए, कंटेंट आपको शानदार मिलेगा। और दोस्तों एक आपके लिए खुशखबरी दे दूं, मंथली करंट अफेयर की क्लास भी जल्दी आपको सुबह छह बजे एक दिन मिल जाएगी दोस्तों, ठीक है। और दूसरी बात जो मैं मैं कह रहा था ना बारह तेरह चौदह को छुट्टी रहेगी, वो नहीं रहेगी दोस्तों, बारह तेरह चौदह, ठीक है। बारह तेरह चौदह को संडे कब है दोस्तों, मुझे एक बार चेक करने देना, संडे है ना वो कब है, एक मिनट मोबाइल के अंदर कैलेंडर कहाँ पे मिलेगा, ठीक है, ग्यारह को संडे है ना, हाँ बारह तेरह चौदह को छुट्टी नहीं रहेगी। मैं करंट अफेयर की क्लास है वो आ जाएगी आपकी जो रिकॉर्डेड फॉर्मेट के अंदर या किसी भी प्रकार में आपको क्लास अवेलेबल करवा दूंगा। मैं तो खुद शादी के अंदर जाने वाला हूँ, लेकिन क्लास आपकी रिकॉर्डिंग करके जाऊंगा, ठीक है। तो आप इस क्लासों को देख लेना, सुबह छह बजे मिल जाएगी, ठीक है। क्लासें छुट्टी नहीं रहेगी, मेरी कोशिश है छुट्टी नहीं रखूँ दोस्तों, सोमवार से शनिवार, ठीक है। और इसके बीच में आपको एक मंथली जनवरी का मंथ का करंट अफेयर भी आपको कवर करवा दूंगा दोस्तों, ठीक है। तो धन्यवाद, थैंक यू सो मच, बहुत बहुत आभार दोस्तों। मेरी तरफ से जितनी कोशिश हो सकती है उतनी कोशिश करने वाला हूं दोस्तों आपके लिए, बस आप अपना प्यार बनाए रखना। इसी के साथ दोस्तों अलविदा कहता हूं आपको, थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर, तब तक जय हिंद जय भारत।